ओम नमः शिवाय। आज मैं आपको शिव स्वरोदय ग्रंथ के बारे में बताऊंगा। उसका परिचय देने के पश्चात प्रत्येक श्लोक का आपके साथ मैं पाठ करूंगा और प्रयास करूंगा कि आप प्रत्येक श्लोक का अर्थ समझ पाएं और उस ज्ञान को आत्मसात कर पाएं जो कि सनातन धर्म के ऋषियों ने हमारे लिए शिव स्वरोदय में स्वर विज्ञान के रूप में दिया। किसी भी पुस्तक को उठाकर पढ़ लेना आसान है, लेकिन किसी पुस्तक के बारे में खोजना, उसके बारे में जानकारी जुटाना थोड़ा कठिन कार्य हो जाता है, ख़ास तौर से जब वह एक प्राचीन ग्रंथ हो। तो प्राणायाम पे लिखा हुआ कोई दूसरा ग्रंथ मेरी दृष्टि में नहीं है जो कि शिव स्वरोदय के बराबर का हो। हाँ, अनेक ग्रंथों में, अनेक प्राचीन ग्रंथों में भी प्राणायाम पर कुछ ना कुछ लिखा गया है। अनेक ऋषियों ने प्राणायाम के बारे में, प्राणायाम के संबंध में कुछ कहा है, लेकिन पूरा ग्रंथ प्राणायाम को समर्पित होना बहुत कम ऐसे ग्रंथ हैं और जिसमें शिव स्वरोदय मुख्य स्थान प्राप्त है। यह ग्रंथ शिव और पार्वती माता के बीच का संवाद है। माता पार्वती जिज्ञासावश भगवान शिव से प्रश्न करती हैं और भगवान शिव बहुत ही प्रेम पूर्वक, धैर्यपूर्वक प्रत्येक प्रश्न का उत्तर देते हैं। माता पार्वती को अपने शिष्य तुल्य मानते हुए उनकी सभी शंकाओं का समाधान करते हैं। यह ग्रंथ, जैसा मैंने कहा कि भगवान शिव और माता पार्वती के बीच का संवाद है, तो आप में से अनेक जिज्ञासु यह प्रश्न उठा सकते हैं, तो यह ग्रंथ शब्दों में कैसे आया? किस व्यक्ति ने प्रथमा इसे लिखा और कहाँ से इसकी शुरुआत हुई लौकिक जगत में? उसके बारे में बहुत सारी भ्रांतियां हैं।
जब किसी वस्तु, किसी विषय पर एक से अधिक मत होते हैं तो वह विवादों के घेरे में आ जाती है। हाँ, ग्रंथ के बारे में विवाद अवश्य है, लेकिन ग्रंथ की विषय वस्तु पर कोई विवाद नहीं है। ग्रंथ की विषय वस्तु इतनी सटीक है जैसे कि विज्ञान की कोई भी शैली, जैसे कि प्रयोगशाला में किया गया कोई भी प्रयोग हजारों बार करने के बाद कितनी मजबूती के साथ वैज्ञानिक सिद्ध रखते हैं, उसे सिद्ध करते हैं। उसी प्रकार यह स्वर विज्ञान हमारे शरीर रूपी प्रयोगशाला में हजारों बार, करोड़ों बार सिद्ध हो चुका है। मेरा मानना यह है कि जिस ऋषि ने, जिस ऋषि के माध्यम से इस ग्रंथ का उद्भव हुआ, वह अवश्य ही भगवान शिव के अनन्य भक्त रहे होंगे। इसीलिए भगवान शिव और माता पार्वती पर इस ग्रंथ को समर्पित किया। जैसा मैंने अभी कहा था, अगर यह संवाद भगवान शिव और माता पार्वती के बीच में है तो हम मनुष्यों तक यह कैसे पहुंचा? इस ग्रंथ को शब्दों में, भाषा में किसने उतारा? यह सब अज्ञात है। तो मेरा यह मानना है कि वो ऋषि जो भगवान शिव के अनन्य भक्त थे, उनकी साधना का परिणाम यह है शिव स्वरोदय, स्वर विज्ञान, और उन्होंने इसे इस ग्रंथ के रूप में लिखा या उपदेश किया। जब इस ग्रंथ का एक एक श्लोक वो अपने शिष्यों को पढ़ाते होंगे, बताते होंगे, उपदेश करते होंगे, तो बार बार उनका मन भगवान शिव की भक्ति में डूब जाता होगा। तो ऐसा कहते हैं वो बार बार कि माता पार्वती ने प्रश्न किया। निश्चित रूप से अनेक उनके शिष्य इस प्रकार से प्रश्न करते होंगे, जिससे कि प्रेरणा लेकर उन्होंने इतनी आसान भाषा में इस ग्रंथ को उपदेशित किया कि आज हम लोग उसको समझने में सक्षम हैं।
यह संवाद अनेक विषयों को बताता है। जन्म से लेकर स्वास्थ्य से लेकर शिक्षा, बीमारी, युद्ध, वह जीवन में होने वाले अनेक प्रकार के क्रियाकलापों को सुंदर व्यवस्थित रूप से कैसे किया जाए, यह उपदेश इस ग्रंथ में है। अनेक मेरे शिष्य और साथियों ने आग्रह किया कि मैं इस ग्रंथ का पाठ करूँ, तो आज मैं आपके सामने उपस्थित हुआ हूँ इस ग्रंथ को बताने के लिए। जैसा कि मैंने पहले कहा कि इस ग्रंथ के ऋषि भगवान शिव के अनन्य भक्त रहे होंगे, इसलिए यह पूरा ग्रंथ ही उन्होंने भगवान शिव को समर्पित किया है। और सबसे पहले इस ग्रंथ की शुरुआत मंगलाचरण से की है। मंगलाचरण वह प्रक्रिया है। हाँ, एक और बात भी आपको जान लेनी ज़रूरी है कि आप यह पुस्तक, यह ग्रंथ जब बाज़ार में खरीदने के लिए जाएंगे तो अनेक विद्वानों ने इस पर टीका की है। टीका ये होता है कि मूल संस्कृत को पढ़कर अपनी समझ से जब कोई विद्वान उसका हिंदी में या किसी और भाषा में अर्थ लिखता है तो उसे टीका कहते हैं। <clears throat> जैसे श्रीमद् भगवत गीता पर हजारों टीकाएं हैं, लेकिन निश्चित रूप से भगवान श्री कृष्ण का उद्देश्य तो अर्जुन को एक ही बात, एक ही अर्थ बताने का था ना। लेकिन हम मनुष्यों की बुद्धि जिस भी वस्तु, समय या परिस्थिति से प्रभावित होती है, हम उस की इंटरप्रिटेशन अपने अनुसार करते हैं।
किसी को बारिश पसंद तो पानी पसंद तो बारिश को बहुत अच्छा बता दिया, किसी को बारिश पानी पसंद नहीं तो बारिश को बहुत नुकसान देने वाला बताया। इस तरह से हम किस पर्सनली हम किस बात से प्रभावित हैं, यह निश्चित करता है कि हम जो बात कहने जा रहे हैं उसमें किस चीज़ की झलक होगी। तो इस ग्रंथ की शुरुआत मंगलाचरण से हुई है। मंगलाचरण वह पहला श्लोक होता है जो किसी भी ग्रंथ को शुरुआत करने से पहले जो उस ग्रंथ के ऋषि हैं वो अपने इष्ट देव को समर्पित करते हैं। अपने इष्ट देव की उपासना में, पूजा में, प्रार्थना में अपना धन्यवाद प्रकट करते हैं। और मंगलाचरण यह भी दर्शाता है कि हमारा सब काम सकुशल, सफलतापूर्वक हो जाए, सिद्ध हो जाए। कितना सुंदर श्लोक है ये पहला श्लोक। श्रियः कांतम परम देवम नत्वा सर्वोत्तमं मया। शिव सर्वोद्यस्यैषा भाषाटीकार रिच्यते। श्री गणेशाय नमः। महेश्वरं नं संस्कृत्य शैलजांगं रण्याकं गुरुर्च परमात्मनं भजे संसारतारणम्। जैसे मैंने आपको अभी बताया कि इस ग्रंथ के ऋषि भगवान शिव के अनन्य भक्त रहे होंगे, तो मंगलाचरण का पहला श्लोक उन्होंने भगवान शिव को समर्पित करते हुए कहा। पहला हमारी परंपरा है कि कोई भी कार्य शुरू करने से पहले हम गणेश स्तुति, गणेश प्रार्थना करते हैं, गणपति का आह्वान करते हैं। उससे थोड़ा अलग यहाँ पर कुछ हुआ है। पहले ऋषि ने महादेव को प्रणाम करते हुए पार्वती और गणेश को प्रणाम किया है। पिता, माता और पुत्र का स्मरण किया है, क्योंकि जहाँ पहले पिता का नाम ले दिया, जहाँ पिता को सम्मानित किया, वहाँ गणपति भी कुछ गड़बड़ कर नहीं पाएँगे। आशीर्वाद उनका बना रहेगा इस पूरी यात्रा में।
और भगवान शिव को, माता पार्वती को और गणेश को नमन करते हुए एक तरह से आज्ञा मांगी है, आशीर्वाद मांगा है कि वो परमात्मा जो कि संसार और जीवन से के चक्र से मुक्ति देने वाला है, हम उसका आशीर्वाद लेते हैं और इस ग्रंथ को आरंभ करते हैं। श्री देव्युवाच, यह दूसरा श्लोक है जहाँ से संवाद शुरू होता है। संवाद माता पार्वती और भगवान शिव के बीच में। श्री देव्युवाच, देव देव महादेव, कृपा कृत्वां मोपरि सर्वसिद्धि कर ज्ञानम कथस्य स्वमं प्रभो। देखो, जैसे हम बहुत अलंकार लगा देते हैं ना भगवान शिव के आगे, बजरंग बली के आगे, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के नाम के आगे, ऐसे ही पार्वती भी प्रतीत होता है कि भगवान शिव की भक्ति में ओतप्रोत है, भगवान शिव की भक्ति से आनंदित है। इसलिए ऐसे शब्दों का प्रयोग किया कि मैं देवों के देव महादेव से यह प्रश्न करती हूँ। माता पार्वती ने ऐसा बोला भगवान शिव से, मैं देवों के देव महादेव भगवान शिव से प्रश्न करती हूँ, मेरे पर कृपा करें प्रभु। देखिए, पत्नी होने के नाते ऐसा नहीं कहा कि मुझे ये बताइए जरा, मुझे इस बारे के बात के बारे में बताएं। एक भक्त के भांति, एक विद्यार्थी की भांति माता पार्वती ने कहा कि हे प्रभु, मुझे ज्ञान दें इस विषय में, मुझ पर कृपा करें और सर्व सिद्धि करने वाले ज्ञान को मुझे कहें, जिस ज्ञान से सब कार्य सिद्ध हों, जिस ज्ञान से कोई भी कार्य अपूर्ण ना रह जाए, उस ज्ञान को मुझे कहें। देखिए, एक और बात यहाँ ध्यान देने लायक है कि माता पार्वती ने यह नहीं कहा कि मुझे भगवान प्राणायाम के बारे में बताइए, भगवान मुझे आप स्वर विज्ञान के बारे में बताइए, शिव स्वरोदय का उपदेश करिए। अब वो तो देखो, बच्चा तो यूँ कहता है माँ को कि माँ मुझे भूख लगी है। अब ये तो माँ को डिसाइड करना है कि क्या पकाना है, रोटी बनानी है या मैगी बनानी है या हलवा बनाना है। बच्चा ये नहीं कहेगा, बच्चे को क्या पता कि क्या ऑप्शन है मेरे लिए। हाँ, बच्चे को क्या पता कि सर्दी हो रही है बाहर, आइसक्रीम मैं मांग लूँ तो ठीक नहीं, ये तो माँ डिसाइड कर लेगी। बस मैंने ये बोल दिया कि भूख लगी है, इतना ही बोलना बहुत है। तो माँ पार्वती ने भी यही कह दिया कि बस जिस ज्ञान से सब कार्य सिद्ध होते हैं वो ज्ञान मुझे दे दीजिए। अब मुझे नहीं पता वो कि प्राणायाम है या ध्यान है या कुछ और है। इससे संबंधित एक कहानी मैंने सुनी है, आपको बता दूं। एक बार ऐसे ही भगवान शिव और माता पार्वती कैलाश पर्वत पर विराजमान थे। तो माता पार्वती ने भगवान शिव के गले में नरमुंड की माला देखी। तो माता पार्वती ने पूछा, भगवान ये क्या है? ये तो बहुत भयानक सी कोई चीज़ लगती है, इतनी डरावनी चीज़ को आपने अपने गले में पहना क्यों है? भगवान शिव बोले, उमा पार्वती, ये तुम्हारे एक एक जन्म की निशानी है। तुम एक बार जन्म लेती हो, मेरी पत्नी बनती हो, मर जाती हो, दोबारा जन्म लेती हो, मेरी पत्नी बनती हो, मर जाती हो। जब भी तुम मर जाती हो, तुम्हारे उस नरमुंड को, उस कल को, उस खोपड़ी को मैं यहाँ अपनी माला में लगा लेता हूँ। पार्वती बहुत हैरान हुई ये बात सुन के। भगवान, मैं मर जाती हूँ, आप मेरी खोपड़ी को, मुंड को अपनी माला में लगा लेते हैं, ये बात तो मैं समझ गई, तो इसका मतलब क्या आप कभी नहीं मरते? आप नहीं मरते कभी? भगवान ने कहा, नहीं, मैं ना कभी जिया ना कभी मरा, ना मेरा कोई जन्म ना कोई मृत्यु, ना कोई शुरुआत ना कोई अंत। तो पार्वती माता ने कहा कि मुझे भी ध्यान सीखना है, मुझे भी योग सीखना है, जिससे मैं भी अमरता को प्राप्त करूं। तब भगवान शिव ने माता पार्वती को ध्यान का उपदेश किया, जो कि एक अलग ग्रंथ है, जिसके बारे में मैं फिर कभी आपको बताऊंगा।
तो इस प्रकार से जब एक बच्चे की भांति सबने, सब अपने मलों से विलीन होकर माता पार्वती ने प्रश्न किया कि संसार में जिस बात से सब कार्य सिद्ध हो जाए, जिस ज्ञान से सब कार्य सिद्ध हो जाए, वह ज्ञान का भगवान मुझे उपदेश करें। तो अगले श्लोक में भगवान शिव पार्वती को बताते हैं और इस श्लोक का पाठ हम करेंगे अगले भाग में। इस चैनल को सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलें और लाइक तो ज़रूर ही करें क्योंकि आपने यह वीडियो देखा है। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।